नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताएंगे laptop में वाईफाई से जब Internet कनेक्ट करते हैं तो डाटा बहुत ज़्यादा खर्च हो जाता है, मतलब पाँच मिनट में नहीं होता है और आपका ढेर सारा एमबी ख़त्म हो जाता है, Data Use हो जाता है, है ना। मतलब one G B two G B अगर आपके पास डेटा है तो आधा घंटा पंद्रह मिनट बीस मिनट में पूरा ख़त्म हो जाता है, है ना। जबकि आप laptop में कुछ यूज भी नहीं करते उसके बाद भी ख़त्म हो जाता है। तो इस वीडियो में आपको बताएंगे कि इसका सेटिंग हम कैसे करते हैं। दोस्तों आपको बता दें, चार सेटिंग करना होता है, ठीक है। चार सेटिंग आपको करके हम दिखाएंगे। यदि आप इस चार सेटिंग को कर लेते हैं अपने laptop में, यदि आपके पास वन जी बी का डाटा रहेगा तो पूरा दिन आप Internet Use कीजिए, आपका डाटा खत्म नहीं होगा। यूट्यूब वगैरह आप दिन भर चलाइए, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत ही कम यूज होगा, है ना। चाहे कुछ भी कीजिए, ठीक है। या फिर आप जितना डाउनलोड कीजिएगा उतना ही यूज होगा, है ना। अपने से या फिर आपकी इच्छा अनुसार एक भी डाटा आपका यूज नहीं होगा, खर्च नहीं होगा, ठीक है। चलिए आपको बताते हैं वो कौन सी सेटिंग है, कैसे करना है laptop में, ठीक है। सबसे पहले दोस्तों आपको देखिए यहाँ पर वाईफाई अपना कनेक्ट कर लेना है। चलिए दिखाते हैं। चलिए मैं वाईफाई से इस laptop को कनेक्ट कर देते हैं। ये देखिएगा, ये laptop में वाईफाई मेरा कनेक्ट हो गया है, ठीक है। कनेक्ट है, ये देखिए कनेक्ट है। कनेक्ट होने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको आना है यहाँ पर देखिए स्टार्ट बटन पर क्लिक कीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पर आपको जाना है सेटिंग में, देखिए सेटिंग पर, है ना, सेटिंग पर क्लिक कीजिएगा। सेटिंग पर जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको आना है प्राइवेसी पर। प्राइवेसी का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। प्राइवेसी पर जैसे आप क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर आपको आना है, थोड़ा सा नीचे आइएगा और इसमें आपको एक ऑप्शन दिखेगा बैकग्राउंड ऐप, ठीक है। ये देखिए बैकग्राउंड ऐप, बैकग्राउंड ऐप पर आपको क्लिक कर लेना है। ये पहला सेटिंग बता रहे हैं आपको, ठीक है। और बैकग्राउंड ऐप पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए बैकग्राउंड ऐप का यहाँ पर ऑन ऑफ दिया है, इसको ऑफ कर लेना है, ठीक है। इसको ऑफ कर लेना है, ठीक। ऑफ करने के बाद पहला सेटिंग हो गया आपका, ठीक है। ये पहला सेटिंग हो गया, इसको इस विंडो को हम क्लोज करते हैं। चलिए दूसरा सेटिंग बताते हैं। यहाँ पर आपको सर्च बॉक्स में आपको टाइप कर लेना है सर्विस, ठीक है। चलिए हम यहाँ पर टाइप कर लेते हैं service, S E R V I, ठीक है। सर्विस लिख करके सर्च कीजिएगा, ये ये वाला देखिए यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा। सर्विस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे सर्विस पर क्लिक कीजिएगा एक नया विंडो ओपन होकर आएगा। यहाँ पर आपको डब्लू टाइप करना है, इस पर कहीं किसी पर भी आपको एक बार सेलेक्ट कर लेना है और सेलेक्ट करने के बाद आपको डब्लू बटन कीवर्ड का आपको मतलब कि प्रेस करना है, टच करना है, ठीक है। और या फिर विंडोज़ आपको लिखना है, डब्लू आई एन, है ना, विंडोज़ लिखना है। ये देखिए आ गया विंडोज़ का ढेर सारा। इसमें से आपको ढूंढना है, इसमें सर्च देखना है कहाँ पर लिखा है विंडोज़ अपडेट, ठीक है। यहाँ पर आना है नीचे, और देखते हैं कहाँ पर है विंडोज़ अपडेट। ये रहा, देखिए विंडोज़ अपडेट का यहाँ पर ऑप्शन मिल गया, ठीक है। देखिए होता क्या है ना कि Internet जब जैसे ही laptop को कनेक्शन मिलता है, विंडोज़ का जो सिस्टम होता है कुछ वैसा चीज़ होता है ना, Internet से जुड़ करके वो ऑटोमेटिक वो रन करने लगता है, वर्क करने लगता है, ठीक है। तो इस चीज़ को आपको ऑफ करना होगा, ठीक है। और ज़्यादा डाटा यहीं पर यूज हो जाता है आपका सिस्टम में, ज़्यादा डाटा आपका यूज हो जाता है, ठीक है। और आपको लगता है हम कुछ किए ही नहीं है, सच में आप कुछ किए नहीं, लेकिन फिर भी यूज होता है, तो यही तरह प्रॉब्लम होता है। तो क्या करेंगे, विंडोज़ अपडेट पर क्लिक करके राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पर आना है प्रॉपर्टीज़ पर। प्रॉपर्टीज़ पर आने के बाद यहाँ पर देखिए स्टार्टअप टाइप में आपको यहाँ पर कुछ ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर देखिए डिसेबल का एक ऑप्शन मिलेगा, डिसेबल पर आपको क्लिक कर देना होगा। डिसेबल पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अप्लाई का एक बटन मिल जाएगा। चलिए अप्लाई पर हम क्लिक कर लेते हैं। अप्लाई पर क्लिक करने के बाद आपको ओके कर देना है, ठीक है। ये सेटिंग हो गया, ये दूसरा सेटिंग हो गया। तीसरा सेटिंग, तीसरा सेटिंग क्या करना है, यहाँ पर आपको आना है, आ, सर्च बॉक्स में आपको टाइप कर लेना है योर अकाउंट इन्फो, टाइप करना है योर अकाउंट इन्फो, ठीक है। यहाँ पर देखिए ऊपर में भी आ गया, ये देखिए योर अकाउंट इन्फो, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। चलिए इस पर हम क्लिक कर लेते हैं। जैसे इस पर क्लिक कीजिएगा एक नया विंडो ओपन होगा सेटिंग का, और इसमें दोस्तों आपको क्या करना होगा, यहाँ पर नीचे आना है और एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा S Y N C your setting, इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। चलिए हम इस पर क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद दोस्तों इधर देखिए साइड में ये जो बटन है ना S Y N C setting, ये वाला, ये ऑफ होना चाहिए, ध्यान दीजिएगा, इसको ऑफ कर लीजिएगा। मेरा ऑफ है, ये आप भी ऑफ कर लीजिएगा, ठीक। चलिए इस विंडो को हम हटाते हैं और उसके बाद तीन सेटिंग हो गया। अब जो सबसे इम्पोर्टेंट सेटिंग है वो आपको बताते हैं क्या करना है। मेन वही सेटिंग है, इसके साथ साथ आपको जिस फ़ोन से कनेक्ट है उसको पहले ओपन कीजिएगा। यहाँ पर देखिए जैसे इस फ़ोन से कनेक्ट है तो यहाँ पर आपको आना है प्रॉपर्टीज़ पर। प्रॉपर्टीज़ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों जैसे इस पर क्लिक कीजिएगा एक नया विंडोज विंडो ओपन होगा, नया पेज। और यहाँ पर देखिए नीचे आना है, थोड़ा सा नीचे आइएगा और एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा set as metered connection, set as metered connection, इसको आपको क्या करना है, ऑन करके रखना है। ये बटन क्या चीज़ के लिए होता है, मतलब इसलिए होता है कि यदि आपके पास डाटा चाहते हैं कम यूज हो, है ना, तो ये ऑन कर लेंगे तो डाटा को कंट्रोल करके मतलब यहाँ पर यूज होता है। यदि ये ऑफ रहता है तो आप इसका परमिशन ये दे रहे हैं कि भाई मेरे पास डाटा की कोई कमी नहीं है, है ना, तो ये फुल स्पीड में डाटा आपका खींचता है, यूज करता है, है ना। इसलिए इसको हम क्या करते हैं कि ऑन करके रखते हैं कि भाई मेरा डाटा को कंट्रोल करके यूज करो, समझ रहे हैं। यहाँ पर देखिए लिखा भी गया है, if you set a data limit Windows will set the metered connection setting, ये चीज़ दे रहा है। और ऊपर में देखिए इसके बारे में दिया है, if you have limited data plan and want more control over data use, है ना, तो कंट्रोल करने के लिए चीज़ होता है। तो इसको आपको ज़रूर से ज़रूर ऑन करके रख लेना है, मेन यही सेटिंग है, ठीक है। तो मेन चार सेटिंग हम जो हम आपको बताएं, यदि आप इतना कर लिए तो अब आप Internet चला के देखिएगा, आपका जो डेटा है बहुत कम यूज होगा दोस्तों। चलिए इसको हम, ये मेरा चौथा सेटिंग हो गया। अब इस तरीके से हमने चार सेटिंग आपको बता दिया। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा, नए हैं चैनल पर तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों।